नमस्कार दोस्तों, YouTube चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज का जो टॉपिक है उन लोगों के लिए है जो लोग अपने दुश्मन को लेकर बहुत परेशान हो चुके हैं। यदि आपका दुश्मन आपके घर परिवार में बुरी नज़र रख चुका है या आपके घर परिवार के अंदर कोई बुरा करता जा रहा है, या जैसे कि आपके घर परिवार के ऊपर कोई टोना टोटका या कुछ बुरी आत्माएं आपके घर परिवार के अंदर सताने जा रही है या सता रही है, आपका कोई ऐसा दुश्मन है जो आपको दिन प्रतिदिन परेशान करता जा रहा है या आपके घर परिवार के अंदर दरारें पैदा कर चुका है और या आपके किसी भी घर या दुकान को हड़पना चाहता है या आपके बिजनेस में लॉस देना चाहता है, आपको दिन प्रतिदिन दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है अपने दुश्मन को लेकर। यदि आपका दुश्मन बहुत प्रभावशाली है या बलशाली है तो आप उसको यह उपाय करने से तीन दिन में आपका शत्रु खत्म हो जाएगा। यदि आप अपने दुश्मन को खत्म करना चाहते हैं, यह Shatru Maran Prayog, Shatru Maran vidhi इतनी पावरफुल विधि है। यदि आपने यह उपाय टोटका सही तरीके और सही ढंग से आपने कर दिया तो आपका शत्रु बच नहीं पाएगा। दोस्तों यह उपाय करते ही तीन दिन में मरेगा शत्रु। दोस्तों यह बहुत पावरफुल पावरफुल टोटका मंत्र है। इस मंत्र को तभी करना जब इसकी बहुत ज़्यादा आवश्यकता हो। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। दोस्तों यदि आप Shatru Maran Prayog करने जा रहे हैं तो यह छोटा सा टोटका उपाय देख लें और देखकर समझ लें। समझने के बाद में यह उपाय करना, किसी निर्दोष व्यक्ति के ऊपर यह उपाय नहीं चल पाएगा। तो दोस्तों आपको करना क्या है, एक आटे का आपको पुतला बनाना होगा और आपको एक छोटा सा कपूर का टुकड़ा लेकर आना है और एक आपको किसी भी तांबे का कोई भी प्रकार का सिक्का और आपको एक काला नमक का एक पत्थर वाला जो काला नमक होता है वो लेके आना होगा और उसको मोली से इस प्रकार से बांध लें। आपको यह शनिवार और रात्रि और रात्रि शनिवार को या आप किसी भी समय रात्रि सही बारह बजे के समय के ऊपर यह उपाय टोटका करना है। आपको करना किस प्रकार से है, आपको सबसे पहले इस प्रकार से आपको एक ग्रीन कलर का हरे रंग का कपड़ा नीचे बिछा लेना है और उत्तर की दिशा में मुख कर कर बैठ जाना है। इस प्रकार से आपको पुतले का निर्माण करना है। आपको सबसे पहले उसके ऊपर एक सिक्का रखना है, तांबे का सिक्का होना चाहिए और उसके ऊपर इस प्रकार से कपूर रख दें। तो आपको इस प्रकार से आपको पकड़कर इसके ऊपर से ऐसे घुमाते हुए एक मंत्र का जाप करना है। मंत्र आपको स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है। यह मंत्र आपको बोल के नहीं बता सकते। यह मंत्र बहुत ही पावरफुल मंत्र है। अमुक की जगह पर उसका नाम लेना है, अमुक से हन हन स्वाहा, इस प्रकार से आपको पूरा मंत्र बोलना है। जैसे मंत्र बोलते जाएंगे इस प्रकार से आपको करना है। मंत्र आपको लास्ट में बताऊंगा कि कितनी बार आपको करना है। इस प्रकार से आपको मंत्र बोलते जाना है और इसी प्रकार से आपको ऐसे इसके ऊपर से ऐसे घुमाते जाना है। जैसे ही यह विधि आपकी पूरी हो जाएगी, अपने शत्रु का ध्यान करना है आपको। शत्रु का ध्यान करने के बाद में आपको एक माचिस की तिल्ली से उस कपूर को इस प्रकार से आपको जला देना है और जैसे जल जाएगा तो आपको अपने हाथ जोड़ के और आंखें बंद करके उस शत्रु का ध्यान करना है जिस प्रकार से आप उसको मौत देना चाहते हैं। दोस्तों यह बहुत ही पावरफुल टोटका है। इस टोटके को तभी करना जब इसकी बहुत ज़्यादा आवश्यकता हो। यह सही 12 बजे के समय के अंदर आपको करना है और उसके बाद में जब यह सारी विधि आपकी पूरी हो जाती है, पूरी होने के बाद में आपको इसी प्रकार से प्लेट को उठाकर शमशान घाट के अंदर आपको रखकर आनी है। और जैसे ही उल्टा आप घर पर आएंगे तो पीछे मुड़कर बिल्कुल भी ना देखें। इस मंत्र का जाप आपको 1100 बार करना है। दोस्तों ज़्यादा जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करें। धन्यवाद दोस्तों।